रसूल कुर्णिस्ता गाउं में ही यह नूर गंज कहलाता है यह महला नूर गंज है और मेरे पीछे देख सकते हैं यह मस्धिध है माशाल लो और यह मदर्सा नूरिया है यह बहुत ही मशूर मदर्सा है काफि पुराना है मेरे पीछे मकान देख सकते हैं यह मर्हूम चनाब सवीव सहब यह उन्ही का मकान है और माशाललह बहुत जबरदस्त मकान है यह देखें यह इसी निस्ता गाउं में ही है नूर गंच मुखनला है उसी में है हुआ है हुआ है यह मतलब कटका गाउं हुआ और यहीं पर ऐसे इंको घुमाने के लिए निस्ता में ही यह नासिर गंच है यहीं पर हम आये हुए यह दॉक्तर जिक्वुल्बा साब है इन्हीं के घर पे हम आये हुए हैं यह इनका घर हो गया मकान जो है और अभी यह इनका गार्डन है किसी गार्डन में हम लोग भी खड़े हैं यहां पर देखिए इस आम कर रहे हैं और यह दिख लीजी आम का पीड़ है हमको लगता है कि यह 15 दिन के बाद याम खाने लायक हो जाएगा और आप कुछ कहेंगे और यहां पर और सब भी मकान सब नहीं कर आ रहा है यह दिखियो दिमें वह दश्चा लोग का है सब्सक्राइब करना है उन लोगों के बीच बाटना है तो यह काफी एक्टिव रहते हैं जो भी समाजी काम होता है उसमें बढ़ चड़ कर यह हिस्सा लेते हैं और हम लोग जो है यहीं अपना घूम रहे हैं लिस्ट बना रहे हैं हुआ है आज दो अजय को दो अजय को कटका है यहां पर देख सकते हैं पीछे में पूरा कैसा लग रहा है तुमको अच्छा लगा है मज़ा है बहुत अरे वाद यह देखे यह आम जो है यह गाउ में रहने का एक अपना अलग ही मज़ा है अभी आम का वक्त है और घुम घुम कर गाची सब में आम केरते से ही हम अराम से इस तो खा सकते हैं आप दसपंदर दी में यह और अच्छे से पक जाएगा सारा जो भी आम सब तो बहुत ही जबदस्त मजा है देखी गाउं जहांत में रहने का जनाब जैफी साहब हुए और हम लोग शॉबिंग करने के लिए यह काफी मशूर चौर कहा जाता है सोतिया का चौर यह बहुत किसी जमाने में रोड जो है बहुत ही खराब था लोग आ जा नहीं सकते थे मगर आप वहतरीन रोड देख लीजिए यहां पर बन गया है यहां पर देखेंगे बक्सिये लोग काफी है और सब जो है बहुत गाउ में यह जो कोतर है कोतर चौर कहलाता है यह यहीं पर आए हुए है पहलते हुए यह दोस्त श्याम है और यह इनके कजन है कुछ बोलिये कुछ बताइए ज़की आपको एक खेती है समय सावन से उत्पादन होता है इसमें धान अगन मा से इसमें गेहों की फसंद तयार जाती है साल में दो फ़सल केबल लगती है जादर पसंद आपको यहां है वह इस दुकान के यह नाम है यही ओनर रहे इस दुकान कि यावाई रोज भैन को आयाजी रोज बैन कोई पए आयाजीन और पुछ से लोज जोगेश कोई जोड़त से लोज बैन कोई पर आयाजीन और फूश्टुई ओ हीर मेरी तू हस्ती रहे तेरी आँख घड़ी भर नम ना हो मैं मरता था जिस मुखडे पे कभी उसका उजाला कम ना हो ओ माई मेरी क्या फिक्र तुझे क्यूं आँख से दरिया बहता है तू कहती थी तेरा चांद हुँ मैं और चांद हमेशा रहता है को बाहम कि रहुत है आप कि आप कुछी के एध हैं जीजी तू कि है कि गमाई के नज़र नपार जाए एक माकी नज़र नपार जाए इस पूरी है कलाया तनाते मुझे हरी हरी चूरिया अपना बना ले जबाव मौसम काफी खराप हुए है जांदों पिखिया आपी आ रही है और रही है और इस जोपर थीज़ वुश्म काफ है खराप है और यह रामातार्ग है और यह इनके भाई तो है मानू कुछ बोलेंगे बोलेंगे बना रहे हैं मौसम का पेड़ है यह शरीपा जिने सिर्काफ़ी किसी चाइब का है तो हमक्तार्ग का पेड़ है यह आप है अभी पिरे-पिरे जो है यह बड़ा हो रहा है अभी वितलंड दो चुमते है असे बहुत छोता रहे है काफी अच्छा लग देखने में divya अपैय स्विक्वीच जो दॉतर्थ च्प्रितल यह इसब मॉए और फोल्स की और यहां पेड़न में रहने का अपने अलग है अवन नर्मिटलम औरिज हो हो सभ सरिया आम रीची के वक्त मेरी लिजी और अलग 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 जूद खाने को मिलता है तो बस एक अभी चरेंगे सूद खाकर छल्क इनिक हो रही है और यह खाज है थोड़ारी है यह कनिलाल जी है यह रहे हैं केत वगजरह में काम करते कि है जुज़ारा साहे तो यही बारिश का मज़ा ले रहा है और इंगराई करते हुए जो होता है हम लोगों का केत यही करते हैं इंतर नाम पेशन यादर दी है और यहीं देख लीए यह इंडरमें जो यह प्रेट है हम लोगों का इस तरफ में आई हम लहां से कुछ काम था मिलने के लिए कुछ कहना चाहेंगी है वहादी कही है क्या है आप लोगों कर दो दो आप लोगों कि अधर जाए खेद है पीछे में वो सेरा कहलाता है यह इसता में वही पर दौनी और गरहा है वही आपना गए वे तिक्टिए और शर कैसा लगता है आपको यहां रहे के कहां पर हुआ अपका घर अच्छा यह उपर में यह जो भीड सब है इस पे घर आपका नाम क्या हुआ तो इसके अंदर मखानों अगरा कप निकालते हैं कुछ आए दिया बईसाफ निए अच्छा आप अच्छा अच्छा तब कैसा लगता है यहां पर आपको अच्छा लगता है अच्छी है क्या नाम हो तुम्हार नाम क्या हुआ बलो बलो क्या नाम है शाम का वक्त है और इसी गाव में तहलते हुए यहां पर यह मुर्गी वार्म ही यहां पर काफी देंदयाज में बहुत धरदर्ष्ट बहुत ही बढ़ा मुर्गी है ओर यह हमारे है मुर्गी आप इसके बारे हम कुछ हमें बताएंगे यह मुर्गी फार्भ हम 2010 से चला रहे हैं और पहले दूसरी जगह पर था छोटा था जो 3000 की कैपिसिटी का था लेकिन अब जो है यह 6000 कैपिसिटी का है और इसमें इन दौर की एक कंपनी से हमने निपल डिरिंकर मंगवा के लगाया है कि यह एक आसान ही हो गई है कि इसमें बदवू कम होती है यानि मरता कर्ण कम है और कुंणी अंदर गिला कम होता है और लेबर के लिए भी आसान हो गया कामकर ना जैसे अगर 6000 की मुरेजी फार्ण में कर्ण 2 hace 1-2 यादमी का काम होता तो अब एक आदमी आर्या मत्ञा उत्या जो यह विंचर सिस्टम है और यह बिल्कुल जमीन पर यहां आ जाता है और कि पाम करने का समय हो बच्चा निकल गया मुझी साफ सफाई करना तो इसे उपर कर दिये और यह इसका पंप और इस पंप पर यह खुबी है कि छोटा बच्चा को पिलाने के लिए और बढ़े को प और दूसरा यह है इसका साथ के यह दो टैंक एक में दवा चलता है मेडिसीन के लिए है और दूसरा में सिर्फ साधा पानी सेंटाइस करके पिलाए जाता है और यह इसका फिल्टर है